हेलो स्टूडेंट्स, मैं रवि रंजन आप लोगों का स्वागत करता हूं magnet brains Hindi medium में, जो आपको प्रोवाइड करता है सातवीं से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर या दो चैप्टर आपको फ्री करवाएं और उसके बाद कह दिया जाए भाई बाकियों के लिए सब्सक्रिप्शन लो, कोई सा चार्ज पे करो तब जाके आपको कंप्लीट वीडियोस मिलेगी। तो भाई ऐसा यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ आपको मिलता है best quality content, complete content, और इसके लिए आपको किसी तरह का कोई भी चार्ज नहीं पे करना। भाई ये तो बहुत अच्छी बात। चलो इसी बात के साथ करते हैं आज के सेशन को स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं समांतर श्रेणी, जो कि आपके कक्षा दसवीं का पार्ट पांच है, और इसमें हम आज आ गए हैं part 2 पर। यानी आज के सुपर 30 min revision के अंदर, यानी कि 30 मिनट का आपका जो सुपर 30 रिवीजन है उसके अंदर हम आज के part 2 पर आ गए हैं। और इससे पहले हमने पार्ट 1 में हमने इसके एनवे पद के आधार पर कॉन्सेप्ट और इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उनको हमने डिस्कस किए थे। जिसने नहीं देखा वो जरूर देख लेना। ओके भाई, इससे पहले की ही जस्ट वीडियो है, वो आप जरूर देख लेना। उसके बाद हम चलने वाले हैं नेक्स्ट, यानी आज क्या तो इस समांतर श्रेणी में एनवे पद के आधार पर, यानी जो आपके बड़े क्वेश्चन आते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, उनको भी डिस्कस करने वाले हैं और साथ ही साथ इसके सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। डन, तो करते हैं सेशन को स्टार्ट और देखते हैं क्या क्या चीजें हैं। तो यहां पर मैं बात बताऊं तो सुपर 30 min revision के अंदर सबसे पहले, जैसा कि हमने पिछली बार भी पढ़ा था, एपी होता क्या है ये हमने पढ़ लिया था। उसके बाद एपी के एनवे पद के बारे में भी कंप्लीट हमने पढ़ लिया था। ओके, आज हम देखेंगे किसके, तो भाई एपी के n पदों के योग के बारे में, यानी वो जो समांतर श्रेणी है उसके n पदों के योग के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, चलो भाई, तो भाई n पदों के योग के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो जैसा कि लास्ट क्लास में भी आपको बताया था, एपी जो होती है, श्रेणी जो होती है, उसका व्यापक रूप होता है, पहला पद ए है, फिर अगला होता है ए प्लस डी होता है, फिर ए प्लस में टू डी होता है, इस तरह से बढ़ते बढ़ते जाके लास्ट में होता है ए प्लस में एन माइनस में एक गुने में डी होता है। चलो भाई ठीक है, ये चीज होता है। इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल है एपी का। तो भाई क्या चीज होता है, तो तीन के बाद तीन, चार तीन सात कर देते हैं, सात चार ग्यारह कर देते हैं, और ग्यारह के बाद और हर अगला चले तो भाई पंद्रह, और इस तरह से बढ़ता जा रहा है। तो इसमें हम देख पा रहे हैं सबका अंतर समान है, इसलिए इसे समांतर श्रेणी कहते हैं। डन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, चलो ठीक है। और इसके अंदर हम देख पा रहे हैं ए जो है वो पहला पद है। भाई थोड़ा सा फिर से रिवाइज करवा रहा हूं मैं, ए जो है वो पहला पद है, उसके बाद डी जो होता है इनका अंतर होता है, तो अंतर कितना है, तो भाई चार चार का अंतर चल रहा है सब में, तो डी अंतर है जिसे हम कहते हैं सार्व अंतर कहा जाता है, सार्व अंतर। और ये हमें दे रखा है कितना, तो ये हमें दे रखा है फिलहाल तो चार, पहला पद तीन है। डन, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद इसके अंतिम पद यानी एनवा पद, यानी कि ए एन जो होता है ये होता है आपका एनवा पद होता है। ठीक है भाई। उसके बाद एन की बात करें तो ये होता है पदों की संख्या, पदों की संख्या होता है, ठीक है भाई। ये आपका हो गया पदों की संख्या हो गया, डन। जैसे कि मैं कहूं ये आपका पहला पद ए वन है, ये दूसरा पद ए टू है, ये तीसरा पद ए थ्री है, और बढ़ते बढ़ते ये अंतिम पद जो है वो ए एन है। डन, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर जो नीचे आ रहा है ना ये एन है आपका, और एन क्या है, पदों की संख्या। डन, चलो ठीक है, ये एन आ गया, पदों की संख्या आ गया। उसके बाद फाइनली आज जो पढ़ने वाले हैं एस एन, एन क्या, एस एन क्या होता है, तो भाई n पदों का योग, का योग भाई ये चीज है। यानी अगर इसी क्वेश्चन में ये जो आपके पास समीकरण इसी में कहें कि भाई पहले 20 पदों का योग निकालना है, यानी 20 इसके 20 जो ऐसी सीरीज बनेगी उसमें 20 पदों को जोड़ा जाए तो कितना आंसर आएगा, तो इस चीज़ को हम मान लो कहा जाए तो उस कंडीशन में कैसे किया जाएगा, इसका शॉर्टकट तरीका क्या है, क्योंकि हम इतने को नहीं जोड़ सकते, 20 क्या वो 100 भी कह सकते हैं, तो कैसे करा जाए। तो इसके लिए एक ही चीज़ याद रखना, एस एन का फॉर्मूला जो कि हमारे पास है एन बटे में दो, दो ए प्लस में एन माइनस में एक गुने में डी। अब यहां पर इस क्वेश्चन के थ्रू हमें यहां पर पता रहेगा इन सब के मान को और फिर सॉल्व करेंगे, ओके। और उसके बाद नेक्स्ट एक और है क्या, तो n बटे दो ए प्लस में ए एन कह सकते हो, यानी कि ये अंतिम पद हो गया, या फिर कहीं आपको कुछ ऐसा ही दिख जाएगा n बटे दो ए प्लस में एल, एल भी आपका लास्ट टर्म को ही दर्शाता है, ठीक है। तो ये आपके फॉर्मूले हो सकते हैं, इसका हम यूज करके क्वेश्चंस करने वाले हैं, जिससे ये सारे फॉर्मूले आपके माइंड में बिल्कुल सेट हो जाएंगे। तो ये यहाँ पर मैंने कंप्लीटली रिवाइज कर दिया है कि यहाँ पर ये सब के नाम क्या होते हैं, ए एन क्या होता है, ठीक है, और फिर एस एन जिसके आधार पर क्वेश्चंस करने वाले हैं उसके फॉर्मूले क्या होते हैं। डन, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो और फिर हम इसके क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, ओके। चलो हाँ जी, तो यहां पर सबसे पहले क्वेश्चन पर आते हैं। पहला क्वेश्चन ये कहता है यदि एक समांतर श्रेणी का nवां पद आपको ये दे रखा है, ठीक है भाई, तो इसके n पदों का योगफल क्या होगा ये हमें ज्ञात करना है। भाई nवां पद हमें दे रखा है, यानी कि इससे क्या चीज हमें पता चलता है। तो यहां पर मैंने लिखा हल, और हल के अकॉर्डिंग यहां पर भाई मैं देख पा रहा हूं कि भाई कितना आ गया है। तो ए एन की बात की जाए तो ए एन हमारे पास दे रखा है तीन माइनस में पांच एन है, ठीक है। अब इसमें ए वन कहूं तो क्या आएगा, तीन माइनस में पांच गुने में एक आएगा, और जो कि तीन में से पांच गया तो ये माइनस दो बचेगा, ठीक है भाई। अब मैं इसमें ए टू की बात करूं तो ये कितना आ रहा है, तो ए माइनस में पांच गुने में दो आएगा, यानी पांच दूनी दस, तीन में से दस गया तो ये आएगा भाई माइनस सात आ गया। वहीं ए तीन की बात की जाए तो ये आ जाएगा भाई तीन माइनस में पांच गुने में तीन आएगा, ठीक है भाई, ये आएगा भाई। एन की जगह तीन रखते हैं, पांच या पंद्रह में से तीन गया तो बारह, यानी कि ये आ गया माइनस बारह, ठीक है। A one A two A three ये तीनों चीजें आ चुकी है, ओके चलो ठीक है। अब उसके बाद क्या चीजें हैं, तो भाई तीनों चीजें आ गई, यानी कि अब हमारे पास एक समांतर श्रेणी मिल चुकी है जो कि है माइनस दो, माइनस सात और माइनस बारह, और ये बढ़ते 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 ऐसे चलता रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, चलो ठीक है। इसने कहा है n पदों का योग हमें ज्ञात करना है, तो योग कैसे निकालते हैं, तो भाई एस एन निकलेगा, और ये क्या होता है तो एन बाई टू होता है, ठीक है। और पहला पद, ठीक है भाई, पहला पद ये आ गया, यानी फॉर्मूला हम लिख लेते हैं ए और ए एन लिख लेते हैं, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, फॉर्मूला ए और ए एन लिखा जा सकता है, ठीक है। एक तो ये फॉर्मूला लिखा जा सकता है और एक और फॉर्मूला आपका जो है एस एन का वो है एन बटे में दो, दो ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी। भाई इस तरीके से भी निकाल लो चाहे ऐसे निकालो, दोनों से सेम आंसर आएगा। फिलहाल जो छोटा दिख रहा है उससे करते हैं, क्योंकि ये फॉर्मूला सिर्फ तब लगता है जब आपको अंतिम पद दिया हो, और अंतिम पद हमें दे रखा है कितना, तीन माइनस पांच एन, तो हम डायरेक्ट ही निकालेंगे, ठीक है। तो यहां पर भाई हमने क्या किया, एन बटे दो लिखा, और ए क्या है, पहला पद माइनस दो है, ठीक है, प्लस में ए एन क्या है तो तीन माइनस में पांच एन है, ठीक है। अब भाई तीन में से दो गया, कितना बचा, तो एन बटे दो है, तीन में से दो गया तो भाई एक बचेगा नहीं, एक माइनस में पांच एन बच गया, ठीक है भाई, एक माइनस में पांच एन बच चुका है, यानी कि मैं यहां पर देख पा रहा हूं एस एन का जो मान है वो कितना आ गया, ये आ गया भाई, एस एन का जो मान है वो आ चुका है एन बटे दो, एक माइनस में पांच एन। डन, कोई दिक्कत नहीं। तो यहां पर यह क्वेश्चन समाप्त होता है कि भाई हमें पता चल गया कि अगर ए एन ये दे रखा है तो उसके n पदों का योग क्या होगा। यहाँ बच्चे बहुत ही बहुत ही कंफ्यूज होते हैं कि भाई आपको एक तो श्रेणी नहीं दी होती है और आपसे कहा जाए उसका योग याद करें कैसे निकलेगा, तो बहुत ही आसान है इससे श्रेणी निकालना। ये जो ए एन है उससे श्रेणी निकालना बहुत ही आसान है, और उसके बाद योग निकाल लो, सब कुछ तो पता है, फॉर्मूला है आपके पास, उसका जो जो वैल्यूज चाहिए वो सब चीज़ यहाँ पर अवेलेबल है। अब वो चाहे इससे निकालो, उसके कारण भी यहाँ पर सब कुछ अवेलेबल है, क्योंकि n तो हमें नहीं पता, n में ही आंसर आएगा, ठीक है। और रही बात a और d की, तो यहाँ a भी पता है और d भी आप निकाल सकते हो, तो उससे भी कर सकते हो और सेम आंसर आएगा। ओके, तो इसको इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं इसको साइड में इरेज कर देता हूँ। ये क्वेश्चन इतने में ही समाप्त हो गया। ओके, और चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगले क्वेश्चन को, वो कैसे होगा, उसको भी हम करने वाले हैं बेहतरीन तरीके से। हाँ जी, तो नेक्स्ट है प्रश्न नंबर दो, और दो की बात करते हैं तो समांतर श्रेणी एक चार सात दस इस तरह से बढ़ता बढ़ता जा रहा है। तो इसने कहा है इसके बीस पदों का योगफल ज्ञात करना है, यानी ये बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है भाई, बीस पद हैं उसका योगफल हमें ज्ञात करना है। चलो भाई ज्ञात कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो यहां पर भाई सबसे पहले मैंने लिखा हल, और इस हल के अंदर यहां पर भाई हम देख पा रहे हैं कि ए का मान कितना है, तो ए होता है पहला पद जो कि एक है, ठीक है। डी की बात की जाए तो भाई दूसरे पद में से पहला पद घटाया जाएगा, चार माइनस एक यानी कि ये तीन आ गया, यानी डी कितना आ गया, तीन आ गया। ओके चलो ठीक है। उसके बाद बाद क्या है, तो भाई इसके बाद की हम बात करते हैं तो ये आ जाएगा हमारे पास भाई बीसवां पद निकालना है, यानी एन का मान बीस है, और भाई बीस पदों का योग निकालना है, यानी कि एस ट्वेंटी हमें ज्ञात करना है, और एस ट्वेंटी का फॉर्मूला क्या होगा, तो इसके लिए हो जाएगा भाई क्या, भाई ट्वेंटी बाई टू, ठीक है। इसको पहले फॉर्मूला लिख लेता हूं भाई, एस ट्वेंटी हमें ज्ञात करना है तो पहले फॉर्मूले के साथ लिखते हैं। तो भाई इसमें एस एन का फॉर्मूला जो होता है वो एन बाई टू, भाई इसके बाद अंतिम पद इसमें दे रखा है तो नहीं दे रखा तो हम पूरा फॉर्मूला लिखेंगे एन बाई टू दो ए प्लस में एन माइनस में एक गुने में डी, भाई ये होगा। अब इस कारणवश अगर मैं एस बीस लिखूं तो यहां पर एन की जगह बीस आएगा, दो ए, ए की जगह एक आएगा प्लस में एन माइनस एक मतलब बीस माइनस एक, भाई बीस माइनस में एक आएगा, ठीक है। और डी की बात की जाए तो तीन आएगा। चलो ठीक है, ये आ गया भाई, इससे इसको काटा तो ये दस पर कट गया और ये आ गया हमारे पास दस, और यहाँ दो एक में दो आ गया प्लस में उन्नीस को तीन से, भाई बीस में से एक गया उन्नीस, उन्नीस को तीन से उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस तिया सत्तावन आ जाएगा, ठीक है। तो भाई इसमें लिख दिया भाई उन्नीस तिया सत्तावन कर दिया, सत्तावन दो उनसठ और एक जीरो और ये पाँच सौ नब्बे, यानी कि यहाँ हम देख पा रहे हैं इसके बीस पदों, इसके पहले बीस पदों का योग जो है वो पाँच सौ नब्बे आ चुका है। भाई पाँच सौ नब्बे आ चुका है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। डन, इसका स्क्रीनशॉट लो, बिल्कुल आसान बेहतरीन क्वेश्चन था और ऐसे क्वेश्चन दो दो मार्क्स में आपके पूछे जाते हैं या फिर एमसीक्यूज में भी आ जाते हैं। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट में और देखते हैं अगला बेहतरीन क्वेश्चन कैसा है, उसको भी करने वाले हैं बेहतरीन तरीके से ही। ओके चलो, हाँ जी, तो क्वेश्चन में कह रहा है कि अनुक्रम चौवन इक्यावन अड़तालीस तरह से घटते जा रहा है। चलो कोई बात नहीं, कि कितने पदों का योगफल 513 होगा। अब इसमें आपको बताना है कि इसके कितने पद होंगे जिनका योगफल 513 होगा। ओके भाई, इसको निकालेंगे तो यहां पर भाई सबसे पहले मैंने हल लिखा और हल की बात की जाए तो यहां पर हमें क्या क्या चीजें दे रखी है। तो भाई पहले तो पहला पद दे रखा है चौवन, इसके बाद सार्व अंतर, इसका अंतर कितना है तो भाई तीन तीन घट रहा है, घटना मतलब माइनस आएगा भाई, घटना मतलब माइनस आएगा। चलो ठीक है, अब इसके बाद इसने कितने पदों का योगफल, जब भी कितने पदों का पूछा जाए इसका मतलब एन आपको ज्ञात करना है, ठीक है। और ये कितने पदों का योगफल ये लिखा हुआ है, यानी ये आपको एस एन दे रखा है, ठीक है, ये एस एन दे रखा है और एन आपको ज्ञात करना है। तो यहां पर मैंने लिखा एस एन, और एस एन कितना है तो एस एन की अगर मैं बात करता हूं यहां पर तो फॉर्मूला, सॉरी एस एन जो दे रखा है वो 513 है और एस एन का जो फॉर्मूला होता है वो कितना होता है, एन बटे में दो, दो ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी, ठीक है भाई, ये चीज आ गया, कोई दिक्कत नहीं। चलो ठीक है, अब क्या करना है भाई, इसमें इनकी वैल्यूज को रखना है। वैल्यूज क्या क्या है तो एस एन का मान हमें दे रखा है 513, वो लिख दिया, बराबर एन जो है तो एन को एन ही रहने दिया क्योंकि वो हमें ज्ञात करना था। दो ए दो गुने में चौवन आ गया, प्लस में एन माइनस में एक वही रहने दिया और डी की जगह हमारे पास कितना है तो माइनस तीन, तो वो लिख दिया, ठीक है भाई। इस दो को इस साइड गुना करेंगे तो ये आएगा भाई एक हजार छब्बीस आएगा, ठीक है, बराबर में एन है और चौवन दूनी एक सौ आठ आ गया और यहां पर माइनस तीन गुना करेंगे तो माइनस तीन एन प्लस में तीन आ रहा है, ठीक है। अब इसको अंदर गुना करते हैं तो एन तो ठीक है भाई, पहले 108 और तीन 111 होता है, माइनस तीन एन है और ये एक हजार छब्बीस है, इस एन को अंदर गुना कर देंगे भाई। इस एन को जैसे ही अंदर गुना करेंगे तो ये क्या आएगा तो 111 एन यानी 1026 बराबर में 111 एन माइनस में तीन एन का वर्ग। भाई ये चीज आ गया, इस पूरे को उठाकर इधर लाते हैं और इधर लेके आए तो भाई ये हमारे पास आ रहा है तीन एन का वर्ग प्लस माइनस में एक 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 एन आ गया और बराबर में एक हज़ार छब्बीस आ गया। इसको इधर ही रहने देते हैं तो ये हमारे पास आ जाएगा प्लस में एक हज़ार छब्बीस बराबर में शून्य। अब देखिए क्या तीन इसमें से कॉमन आ रहा है, तो तीन अगर मैं इसमें से कॉमन लेता हूं तो ये तो तीन कॉमन आ गया, एन स्क्वायर आ गया। तीन के पहाड़ में क्या ये आता है, तो तीन तिया नौ, तीन सते इक्कीस, तो यानी कि यहां पर आ रहा है तीन तिया नौ, तीन सते इक्कीस, सैंतीस पर आ रहा है। भाई तीन से भाग किया तो सैंतीस आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं, चलो ठीक है। उसके बाद तीन से जब इसको भाग करेंगे तो कितना आएगा, तो तीन तिया नौ आ रहा है, तीन चौक बारह आ रहा है, तीन दूनी छह आ रहा है, यानी कि ये चीज कॉमन होके छोटी आ गई। अब इसका गुणनखंड निकालना थोड़ा आसान हो गया है, तो इसको उठाकर हम इस तरफ भेजते हैं तो जीरो आ गया, यानी एन वर्ग माइनस सैंतीस एन प्लस में तीन सौ बयालीस बराबर में कितना आएगा, तो भाई शून्य ही आएगा। ठीक है भाई, शून्य आ गया। ओके, अब इसके गुणनखंड जब करने हैं तो इसको ऐसे तोड़ना है जिसको जोड़ने पर तो सैंतीस आए और गुणा करने पर तीन सौ बयालीस आए, तो वो किससे होगा, तो इसके लिए गुणनखंड भी आना जरूरी है। तो इसको तोड़ने के लिए भाई ऐसी दो संख्या लेनी है जिनको जोड़ने पर सैंतीस आ जाए। तो इसके लिए मैं आपको डायरेक्ट बताता हूं, यहां पर एन का वर्ग और ये आएगा क्या, उन्नीस और अट्ठारह, अट्ठारह दूनी छत्तीस और सैंतीस, हाँ बिल्कुल उन्नीस और अट्ठारह आएगा। ठीक है, ठीक है भाई, उन्नीस और अट्ठारह एन आ गया। भाई उन्नीस और अठारह को जोड़ोगे तो भाई सैंतीस ही आएगा। ठीक है, और उन्नीस और अठारह गुना करोगे तो तीन सौ बयालीस भी आएगा। डन, चलो भाई ठीक है। अब इसको हम देखते हैं कॉमन लेके, तो एन कॉमन लिया यहाँ पर, तो भाई एन माइनस में उन्नीस आ रहा है। यहाँ पर माइनस अट्ठारह कॉमन लिया तो यहाँ पर भाई ये प्लस था तो माइनस अट्ठारह कॉमन लेंगे तो ये भी एन माइनस में उन्नीस ही आएगा। अब यहाँ पर ये दोनों चीज़ें सेम आ रही है तो इसको एक तरफ लाते हैं कॉमन लेके। ठीक है, और यहाँ पर भाई एन माइनस में अट्ठारह आ गया। ठीक है भाई, ये चीज़ आ गया, कोई दिक्कत नहीं। अब इसके बाद बराबर में शून्य है और यहां पर मैंने देखा n माइनस उन्नीस बराबर शून्य लिखा और n माइनस अट्ठारह बराबर में शून्य लिखा, तो यहां से n का मान कितना आ रहा है, तो उन्नीस भी आ रहा है और अट्ठारह यहां से आ रहा है। ठीक है, यानी इससे हमें पता चलता है इस क्वेश्चन के अंदर अगर हम अट्ठारहवां पद का अठारह पदों का योग करें तब भी पांच सौ तेरह आएगा, उन्नीस पदों का योग करें तब भी पांच सौ तेरह ही आएगा। डन। चलो भाई, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, क्वेश्चन ये समाप्त हो गया है यहाँ पर। भाई इस तरीके के क्वेश्चन में आपको फैक्टराइजेशन यानी गुणनखंड आपको करना आना चाहिए। ओके चलो भाई ठीक है, तो आते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन वो कैसा है, उसको भी करने वाले हैं बेहतरीन तरीके से। तो वो है यहां पर ये वाला, तो ये कह रहा है भाई 250 से 1000 तक के तीन से भाज्य प्राकृतिक संख्याओं का योगफल हमें ज्ञात करना है। अब देखो पहले तो हमें इसके अंदर ये देखना है कि तीन से भाज्य संख्याएं कौन-कौन सी है यहाँ पे। तो यहाँ पर भाई मैं जो देखता हूं कि भाई 250 है, और भाई इसके बाद एक हजार है, तो क्या 250 तीन से विभाजित होता है? तो भाई तीन से विभाजित नहीं होता। अब भाई नहीं होता तो भाई क्या करें, तो इससे अगला नंबर लेंगे, तो अगला कौन सा होता है, तो तीन से जब देखेंगे तो भाई दो सौ बावन जो होता है वो विभाजित होता है। इसको भाग करके देख लेना, ठीक है भाई। अब मैं इसका एक कॉन्सेप्ट ही बता देता हूं, अगर आपको यहाँ कंफ्यूजन हो तो उस कंडीशन में 250 को क्या करना, तीन से भाग करना, तो तीन अट्ठे चौबीस आ रहा है, ठीक है। यहां से बच्चा एक और जीरो, अब यहां पर देखोगे तीन तिया नौ आ गया, तो बच गया शेषफल एक, शेषफल एक बच गया, ठीक है। अब क्या करना है, एक में क्या जोड़ें, एक में क्या जोड़ें कि वो तीन के बराबर आ जाए, इसमें क्या जोड़ें कि तीन के बराबर, तो दो जोड़ना पड़ेगा, ठीक है, यानी दो जोड़ना पड़ेगा। तो इसका मतलब अगर यहां पर ये जीरो ना होकर दो जोड़कर बावन होता तो हम यहां दो उतारते और ये तीन चौक बारह पूरा पूरा कट जाता, यानी पहला संख्या दो सौ बावन ही आएगा। तो वही दो सौ बावन से स्टार्ट किया और अगला क्या आएगा, तो दो सौ पचपन आएगा। भाई इसमें क्या है, तीन तीन बढ़ता जाएगा तो दो सौ पचपन आएगा और फिर दो सौ अट्ठावन आएगा, ठीक है। इस तरह से बढ़ता जा रहा है और बढ़ते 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 अब बताइए फाइनली हजार से पहले वाला कौन सा होगा। तो हजार से पहले वाले की बात करें तो उसमें भी हमें देखना है ऐसे ही कि भाई एक हजार अगर है तो अगर मैं उसको तीन से भाग करता हूं तो तीन तिया नौ आ गया, बच गया एक और जीरो, फिर तीन तिया नौ आ गया, फिर बच गया एक और जीरो, फिर तीन तिया नौ आ गया, फिर बच गया एक। यानी कि अगर एक इसमें कम होता, एक हजार की जगह नौ सौ निन्यानवे होता, भाई नाइन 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 होता, तीन से पूर्णतः विभाजित हो जाता। तो फिलहाल हम इसी को लिखते हैं कि भाई ट्रिपल नाइन आ गया, यानी कि दो सौ पचास और एक हजार के बीच में यही संख्याएं हैं जो तीन से विभाजित हो रहे हैं। ओके चलो अब उसके बाद क्या है, तो इसमें बोला है इनका योगफल ज्ञात करना है, यानी इसमें पहला पद है दो सौ बावन, भाई इसका सार्वंतर जो है वो कितना है, तो भाई तीन तीन बढ़ रहा है यानी तीन है, और इसका एनवा पद जो है वो कितना है, नौ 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 है, ठीक है भाई, एनवा पद इतना है, लेकिन हमारे पास एन नहीं पता यहाँ पर, और एन नहीं पता होगा तो योगफल कैसे निकालेंगे, तो पहला काम है एन निकालना, और एन कैसे निकलेगा, तो इसकी मदद से निकलेगा, यानी ए एन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है ए प्लस में एन माइनस एक गुने में डी होता है, और ए एन की बात करें तो ये नौ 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 है, बराबर में ए है दो सौ बावन प्लस में एन माइनस एक और डी कितना है तो तीन है, तीन को अंदर गुना किया तो ये दो सौ बावन प्लस में तीन एन माइनस में तीन आएगा, और इसको जैसे ही घटाए तो ये दो सौ उनचास आएगा, प्लस में तीन एन आएगा, और यहाँ पर ट्रिपल नाइन आ गए। ओके भाई ट्रिपल नाइन आ गया। इसको जैसे उठाकर इस साइड लेके आएंगे तो इसको उठाकर जैसे इस साइड लाएंगे तो ये जाके घट जाएगा और बच जाएगा सिर्फ सात सौ पचास बराबर में तीन एन आएगा। और यहां से तीन से जब हमने इसको काटा तो तीन दूनी छः, तीन पच्चे पंद्रह, यानी ढाई सौ, भाई दो सौ पचास आ गया, यानी एन का मान दो सौ पचास आ चुका है। अब हम इसमें आंसर निकाल सकते हैं, क्या इसका योग निकाल सकते हैं, यानी एस दो सौ पचास, भाई इसके दो सौ पचास संख्याओं का योग ये क्या आएगा, तो इसके लिए भाई आएगा दो सौ पचास बटे में दो प्लस में ए प्लस में एन, भाई जब ए एन अंतिम पद दिया हो तो ए प्लस ए एन वाला फॉर्मूला लगेगा, तो ए आ रहा है दो सौ बावन और प्लस में आखिरी पद है दो सौ नौ सौ निन्यानवे। इसको काटा तो भाई ये कितने पर कटेगा, तो ये कटेगा 125 पर, और यहाँ पर हमारे पास आ गया 125 गुणे में इसको जैसे ही हमने गुणा किया, मतलब सॉरी जोड़ा, भाई इसको जोड़ेंगे तो जोड़ते ही कितना आएगा, तो ये आ जाएगा बारह सौ इक्यावन आ जाएगा। भाई इसको जैसे ही जोड़ोगे तो बारह सौ इक्यावन आ जाएगा। अब बारह सौ इक्यावन को एक सौ पच्चीस से गुणा करना है, तो भाई बारह सौ इक्यावन है, इसको एक सौ पच्चीस से गुणा करेंगे तो भाई पाँच एकम पाँच, पचम पच्चीस का पाँच हासिल दो, पाँच दूनी दस, दो बारह का दो हासिल एक, पाँच एकम पाँच एक छः, भाई दो से करें दो एकम दो, पाँच दूनी दस का जीरो हासिल एक, दो दूनी चार और एक पाँच, और दो एकम दो, एक से क्या जाए तो सेम आएगा एक पाँच दो एक आएगा, और यहाँ से पाँच है, सात है, तीन है, पाँच या पंद्रह एक सोलह का छः हासिल एक है, अब ये पाँच आ जाएगा और एक आ जाएगा, यानी कि हमारे पास जो आ रहा है वो एक पाँच छः तीन सात पाँच, भाई ये चीज़ आ गया एस पचास, भाई एस पचास आपका इतना आ चुका है। डन भाई, एस पचास इतना आ चुका है, यानी कि भाई इसमें एस पचास नहीं एस दो सौ पचास, यानी इसके इन संख्याओं को का टोटल का योग जो है जोड़ने पर जो संख्या मिल रही है वो संख्या है इतनी एक लाख छप्पन हजार तीन सौ पिचहत्तर। डन, कोई दिक्कत नहीं, स्क्रीनशॉट लो, क्वेश्चन समाप्त। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भाई ऐसे क्वेश्चंस भी आपके आ ही जाते हैं और यहाँ पर बच्चे तब कंफ्यूज होते हैं जब उन्हें एन ही नहीं मिलता, तो याद रखना ऐसे क्वेश्चन में पहले एन ज्ञात करोगे तभी आंसर निकाल पाओगे। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यदि एक समांतर श्रेणी का पांचवा पद और बारहवां पद क्रमशः तीस और पैंसठ आपको दे रखा है, ठीक है भाई, तो प्रथम बीस पदों का योगफल हमें ज्ञात करना है। अब ये योगफल कैसे ज्ञात होगा, तो इसकी बात मैं करूं तो भाई जैसे मैं लिख देता हूं एस बीस, बीस पदों का योगफल ज्ञात करना है, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो एन बाई टू, यानी भाई एन बीस है तो बीस बटे दो, और फिर आएगा दो ए प्लस में एन माइनस एक, मतलब बीस में से एक गया उन्नीस, और डी, यानी कि अगर ए और डी का मान रहेगा तभी निकल पाएगा, अदरवाइज नहीं निकल पाएगा। तो ए और डी कैसे निकालेंगे, तो इन दोनों के हेल्प से, और वो कैसे, तो यहां पर देखिए, तो यहां पर सबसे पहले मैंने लिखा हल, और हल की अगर मैं यहां पर बात करता हूं तो यहां पर भाई चीज हमारे पास आ रही है कि भाई पांचवा पद तीस है, यानी कि भाई ए पांच को हमने लिखा तीस, और ए पांच को लिखा जा सकता है ए प्लस में चार डी और बराबर में तीस आएगा। ये आ गई भाई पहली समीकरण। दूसरे की बात करें तो ए बारह, भाई बारहवां पद कितना दे रखा है पैंसठ है, और ए बारह की बात करें तो ए प्लस में ग्यारह डी आएगा और बराबर में कितना है तो फिर से पैंसठ है, भाई ए प्लस में ग्यारह डी है बराबर में पैंसठ है। डन। और इसको हमने देख लिया, ये आ गया भाई सेकंड, भाई ये आ गया सेकंड समीकरण। अब इन दोनों समीकरणों को हल करेंगे और तब जाके हमारा ए और डी निकलेगा। तो मैं यहां पर लिख देता हूं समीकरण एक तथा दो से, भाई समीकरण एक तथा दो से, और इसकी बात करें समीकरण एक दो से, तो भाई मैंने लिखा ए प्लस में ग्यारह डी बराबर में पैंसठ, और यहाँ लिखा ए प्लस में चार डी और बराबर में कितना है तो तीस है, और इसको जैसे ही हमने घटाया तो ये माइनस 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 इससे काट दिया, ग्यारह में से चार गया तो सात डी आ गया, और पैंसठ में से तीस गया तो पैंतीस डी, पैंतीस आ गया। और इस कारणवश अगर मैं यहाँ से डी निकालूं तो डी कितना आ रहा है, तो डी हमारे पास आ रहा है पैंतीस बटे में सात आ रहा है, और भाई ये सात पंचे पैंतीस यानी कि डी पाँच आ चुका है, यानी कि भाई यहाँ पर देख पा रहे हैं डी पाँच आ गया है। डन। इस डी को उठाकर इन दोनों में से किसी भी एक समीकरण में रखो तो यहां पर मैं देख पा रहा हूं ए प्लस में ग्यारह और डी का मान पांच है, बराबर में पैंसठ आ गया। ठीक है भाई, ग्यारह पंचे पचपन, पचपन को उठाकर दूसरी साइड भेज देंगे तो यहां से हम बात करते हैं ए बराबर क्या आएगा, तो पैंसठ माइनस में पचपन आ गया भाई, पैंसठ माइनस में पचपन यानी कि दस आ गया, यानी ए का मान जो है वो दस आ चुका है। भाई ए का मान दस है, डी का मान पांच है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलो ठीक है, अब इस अनुसार हमें निकालना है एस बीस यानी बीस पदों का योग, यानी एस बीस निकालना है। तो ये आएगा बीस बटे में दो आएगा, प्लस में दो ए, ए कितना है तो दस है, प्लस में एन माइनस वन यानी बीस माइनस एक यानी उन्नीस आया, तो भाई उन्नीस लिखा। और डी की बात करें तो डी कितना है तो पाँच, तो पाँच लिख दिया। इसको काटा तो ये तो दस पर कट गया, और उसके बाद जब सॉल्व करते हैं तो ये तो बीस आ गया, और उन्नीस पंचे कितना होगा तो भाई पंचानवे होगा, उन्नीस पंचे पंचानवे और बीस जोड़ेंगे तो भाई एक सौ पंद्रह आ रहा है, पंचानवे और बीस जोड़ा तो एक सौ पंद्रह आ गया, और उसके बाद दस से गुना किया तो एक जीरो और लगेगा, यानी ये आ गया ग्यारह सौ पचास, यानी पहले बीस पदों का जो योग है वो ग्यारह सौ पचास आ चुका है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्वेश्चन समाप्त होता है। ओके, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और आपको आना चाहिए कि भाई कैसे एनवे पद से, एनवे पद आपको दे रखे थे और उससे हमने n पदों का योग निकाला है। ओके, चलो ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं अगला बेहतरीन क्वेश्चन कैसा है और उसको हम कैसे करने वाले हैं बेहतरीन ही तरीके से। ओके चलो, तो यहां पर भाई नेक्स्ट हमारे पास छठा क्वेश्चन है और ये कह रहा है एक समांतर श्रेणी के प्रथम पद आठ है, भाई कोई समांतर श्रेणी उसका प्रथम पद आठ है, ठीक है, और एनवा पद है जो बाईस है तथा पहले n पदों का योग जो दे रखा है वो एक सौ बीस है, तो n तथा सार्वंतर ये सब चीजें आपको निकालनी है, क्या क्या n और सार्वंतर निकालना है। चलो ठीक है, तो इसमें सबसे पहले मैं लिखता हूं हल, यहां पर लिखा हल। हल की बात अगर मैं यहां पर करता हूं तो इसके अकॉर्डिंग हम लिख सकते हैं क्या, प्रथम पद आठ है, पहला पद तो आठ है, तो यानी कि भाई इसमें लिखा भाई ए बराबर आठ दे रखा है, ठीक है, एनवा पद बाईस है यानी कि ए एन जो है वो बाईस दे रखा है, ठीक है, n पदों का योग यानी एस एन जो कहते हैं ये हमें दे रखा है एक सौ बीस। अब इसने कहा है एन ज्ञात करना है और भाई डी ज्ञात करना है, ये दोनों चीजें हमें ज्ञात करनी है। ओके चलो ठीक है, अब भाई ए एन की बात करता हूं तो भाई ए एन अगर मैं निकालूं, ए एन की बात करें तो ए एन फॉर्मूला होता है ए प्लस में एन माइनस में एक गुने में डी होता है, ठीक है। अब इसमें ए एन कितना है तो भाई ए एन हमारे पास बाईस, तो बाईस लिखा, ठीक है। ए कितना है तो भाई ये आठ है, प्लस में एन नहीं पता एन माइनस एक आ गया। और डी की बात की जाए तो डी भी नहीं पता, तो ये आ गया, ठीक है। अब देखो इसी के साथ एक और चीज एस एन हमें दे रखा है, इसकी हेल्प से देखते हैं क्या होगा। तो एस एन का फॉर्मूला मैं देखता हूं तो ये होता है एन बाई टू और ए प्लस में ए एन होता है, ठीक है। अब यहां से देखा जाए तो एस एन कितना है, 120 है, बराबर में एन बाई टू है, बराबर में क्या है, ए है, ए कितना है तो आठ है और ए एन कितना है बाईस है, ठीक है। अब यहां पर मैं देखता हूं तो भाई ये दो ऊपर जाएगा, 120 गुने में दो आ गया, और ये तीस हो रहा है, ये नीचे आ जाएगा, बराबर में एन है, तीन चौक बारह और चार दूनी आठ, आठ बराबर में एन आ गया। भाई एन का मान कितना आ गया, आठ आ चुका है, एन का मान आठ आ चुका है। और इस एन के मान को जैसे ही आप यहां पर रखते हो तो क्या आएगा, तो यहां पर मैं देखता हूं बाईस, भाई इसमें देख लेते हैं भाई इसको, इसको मैं अलग से लिखता हूं, ये समीकरण एक आ गया। और इसके बाद भाई इसको इसको, इसको उठाकर यहां रखेंगे तो एन का मान समीकरण एक में रखने पर, भाई n के मान को उठाकर समीकरण एक में रखेंगे तो क्या होगा, तो यहां की बात करते हैं तो ये आएगा 22 बराबर में 8 प्लस में n माइनस एक यानी 8 माइनस एक आएगा, और गुने में d की बात करें तो d है सार्वंतर और वो हमें निकालना है, तो ये आ गया भाई, इस 8 को यहीं रहने देते हैं अभी, प्लस में अच्छा इस 8 को उठाकर इस साइड लाते हैं, इस साइड लाओगे तो ये 14 बचेगा, इधर बच गया सात डी, और यहां से d की बात की जाए तो सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह यानी d का मान दो आ चुका है। भाई d का मान दो आ चुका है, तो ये d हमारा एग्जैक्ट n का मान भी आ गया और d का मान भी आ गया, और दोनों आते ही ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। ओके, तो इस तरह के क्वेश्चन को भी हम बड़े प्यार से कर सकते हैं, क्योंकि इस क्वेश्चन में भी ज़्यादा कुछ नहीं था। यहाँ से हमारे पास देखो कंफ्यूज करने वाली चीज़ें होती है, होता यह है कि ए है, ए एन है, एस एन दे रखा है, कैसे क्या करें कि एन और डी आएगा। तो यहाँ पर दो चीजें आपको दिख रही है, ए एन और एस एन, जिनके फॉर्मूले हमें पता है। तो ए एन से फॉर्मूला लगाए तो ये आया और कुछ नहीं निकल पाया, ठीक है। फिर एस एन का फॉर्मूला लगाया तो यहां से एन निकल गया, तो इस एन को उठाकर हमने फिर इस समीकरण एक में रखा, डी भी हमारा निकल गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम दिमाग लगा सकते हैं कि भाई दो चीजें के चीजों के फॉर्मूले हैं, उसको यहां पर लगाया जा सकता है। ओके, तो इस तरह से इस चैप्टर का फुल्ली हम रिवाइज कर चुके हैं, यानी इस चैप्टर के अंदर भाई जो कॉन्सेप्ट था योग का, तो योग के आधार पर ये सभी क्वेश्चंस को हमने कंप्लीट किए हैं, और इस तरह से पूरा चैप्टर फुल्ली रिवाइज होता है। यानी कि ये जो आपका part 2 था, इससे पहले की बात करें तो भाई पार्ट एक भी आप कंप्लीट कर चुके होंगे। और आप अगर चाहते हो इसके वन शॉट रिवीजन, यानी इसको ब्रीफली पूरा समझने चाहता हूं, तो इसके लिए आप ऊपर जो आई बटन है इस पर क्लिक करके आप सीधे लिंक पर फॉरवर्ड हो सकते हो कि भाई वहां पर जाकर आप इसके वन शॉट रिवीजन को पढ़िए और आप इसके पूरे चैप्टर को ब्रीफली पढ़ सकते हैं बिल्कुल बेसिक तरीके से, क्योंकि ये था आपका एक फास्टेस्ट रिवीजन, यानी कि अगर आप चाहते हो फास्टेस्ट एग्जाम से एक दिन पहले रिवाइज करना तो उसके लिए ये बहुत बेहतरीन है, और आप चाहते हो बिल्कुल डीपली नॉलेज लेना तो उसके लिए क्या करना है, तो आपको जैसा मैंने बताया आई बटन पर क्लिक करके वन शॉट रिवीजन तक पहुंचिए और वहां पर उसको बिल्कुल देखिए। और उसके अलावा आप प्लेलिस्ट में जाकर भी उसको पूरा पढ़ सकते हो, जिसमें हमने इसके एनसीईआरटी के पूरे सॉल्यूशन को भी करवा रखा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज भी अवेलेबल है।
एमसीक्यूज़ की सीरीज़ भी है और साथ ही साथ वन शॉट रिवीजन भी अवेलेबल है। तो आप जो भी पढ़ना चाहें हर चीज़ बिल्कुल सिस्टमेटिक और अरेंज फॉर्म में प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी और वहां से आप पढ़ सकते हो। डन। तो इसी के साथ आज के इस सेशन को हम समाप्त करते हैं और उसके बाद नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे हम किसके साथ, तो नेक्स्ट क्लास में हम मिलेंगे एक नए चैप्टर यानी अगले चैप्टर के साथ और उसको भी करेंगे बेहतरीन तरीके से सुपर थर्टी मिनट के रिविजन में कंप्लीट। ओके, चलो भाई, तो इसके बाद में फाइनली आपको बताना चाहता हूँ मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो जैसा कि आपको पता ही है, मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और साथ साथ में और क्या चीज़ है, तो हिंदी मीडियम की बात की जाए तो भाई सातवीं से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषय वो भी अवेलेबल हैं और ये सब कुछ मिलता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री। और कोर्सेज हमारे जो देख पा रहे हो भाई, CBSE English medium, NTSE, olympiad, CUET जैसे इस तरह के कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम की प्रिपरेशन भी करवाई जाती है, स्पोकन इंग्लिश भी अवेलेबल है। और साथ ही साथ हिंदी मीडियम में CBSE, UP board, Bihar board और भी एनसीईआरटी से रिलेटेड जितने भी बोर्ड्स हैं वो सभी कंप्लीट करवाए जाते हैं, चाहे आपका एमपी बोर्ड हो, चाहे राजस्थान बोर्ड हो, चाहे झारखंड बोर्ड हो, इनको भी पूरा यहाँ पर कंप्लीट करवा रखा है, ये भी यहाँ पर पढ़ सकते हैं। डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई ठीक है, तो इसी के साथ करते हैं आज के सेशन को समाप्त। आपके जान पहचान रिलेटिव कोई भी हैं जो इन कक्षाओं में पढ़ते हैं उनको ये सेशन जरूर शेयर करना, जिससे उनको भी ये फायदा मिल पाए। भाई आपको फायदा मिल रहा है, उनको फायदा मिले तो बहुत अच्छी बात होगी। इसी के साथ करते हैं आज के सेशन को समाप्त। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.